हेलो एवरिवन दिस वहीद प्राइट एको तो आज की स्वीडियो में हम एलिमेंटर प्रो के जो विजट्स हैं उनको यूज करना स्टार्ट करेंगे तो यह जो हमारे पास विजट आ रहा है लोग ग्रिट इसको फिलाल नहीं चड़ेंगे क्योंकि यह इसको हम आगे जाक देखेंगे कि यह क्या चीज है और यह कैसे कहां करता है तो उसके साथ यह जो आपको नजर आ रहा है पोस्ट हम इसको देखती है इससे यह होता है कि आपकी वेबसाइट पे जो पोस्ट है जो कि हमने इधर एड़ की थी फिलाल तो मेरे इस वेबसाइट में कोई भी पोस्ट नहीं है लेकिन इधर जितने भी पोस्ट आपके पास होंगी जैसे आपके पास फ्रांट एंड पे शो हो रही होती है लेकिन आपने देखा होगा कि आपके पास फिलाल जो शो होती है पोस्ट वो कुई अच्छा डिजाइन नहीं होता उनका तो यहां से हम उसका डिजाइन कंट्रोल कर सकेंगी कैसे चले पहले मैं तो यह इदर ट्रैक करता हूँ और देखें कुछ भी शुवर नहीं हो रहा क्यों हो कि हमारी वेबसाइट में कोई पोस्ट है ही नहीं तो चले मैं इसको अप्डेट करता हूँ और इदर आके मैं कुछ पोस्ट एड़ कर लेता हूँ तो पोस्ट एड़ करना आपको पहले से आता है तो इसके लिए फास्ट फारवर्ड कर दूँगा तो यह देखें मैंने अपनी इस वेबसाइट में चार पोस्ट एड़ कर ली है यह पोस्ट कैसे आड़ होती है आपको पता है इसलिए मैंने आपको नहीं बताया क्योंकि आपको पहले से पता था अब हम क्या करते हैं अब हम इदर आके एक बार रिफ्रेश करते हैं तो यह देखें इदर पोस्ट आना शुरू होगी है क्यों क्यूंकि हमने पोस्ट का विजट ड्रैक किया था यह देखें पोस्ट का मैं इसको फिलाल के लिए डिलिट करता हूं इसको भी और दुबारा मैं थोड़ा स्कॉल कर रहूं और यह हमारा विजट खड़ा है पोस्ट का इसको मैं अधर ट्रैक करके ड्रॉप करूँगा तो यह मेरी वेबसेट की पोस्ट इदर शो करना शुरू कर देगा देखें वो ही पोस्ट है जो हमारी इदर वेबसेट पे हमने एड़ की है देख लें सेम वो ही पोस्ट है तो यहां से ऐलिमेंटर की हेल्प से हम इसकी डिजाइन कर सकते हैं पहले तो आपके देखा होगा कि आपकी वेबसेट पे जो पोस्ट यह होती है उसका डिजाइन बहुत ही बुरा होता है देखने लाइक भी नहीं होता तो यह Elementor आपको हेल्प करेगा अपने डिजाइन को कस्टमाइज करने के लिए जैसे कि आपकी पोस्ट के डिजाइन है अब इसको जैसे को लिखा रहा है स्कीन देख लें पूरा इस तरह रहा है न्याद करें अपनी स्टोपिक से फटके बात कर रहा हूं Elementor के लॉबукиक उप्यूपिक सर्फ और Elementor के जो एडॉण से हैं अडो जैसेiqué साथ होती है तो Elementor के Features और बढ़ जाती है मतलब यह है कहने का कि Elementor के Features सिरफ Practice करके ही समझे जा सकते हैं इसकी एक-एक वीडियो नहीं बनाई जा सकती जैसे कि अभी यह है हमने Elementor Pro इस्टाल किया तो आपके पास और ज़्यदा वीजट्स आ गए किसी दिना मैं कोई और प्लग इन स्टाल करूँगा उससे और ज़्यदा वीजट्स आ जाजेंगे तो एक-एक वीजट्स को समझाना पॉसिबल नहीं होता यह आप लोग खुद इसकी प्लैट्पिस करके आपको समझ सकते हैं क्योंकि यह मुश्किल नहीं होते जैसे अब लिखारा स्कीन तो मैं अधर से क्लासिक पेले स्लेक्टिड है अगर मैं कार्ड्स स्लेक्ट करूँ तो देखें अभी इसका डिज़ाइन चेंज हो गया तो वह सिंपल था सिर्फ चेक करने की देरती के विज़िश से होता क्या मैं पता तो चले तो अगर फुल कॉंटेंट कर दूँ तो यह स्तरा नहीं लग गया इमजे जगाइब हो गई है तब कुछ जो पसंद हो आप वो स्लेक्ट करें ठीक है और इसके नीचे लिखा रहा है कालम्स तो कालम्स देख एक, दो, तीन लगके पोस्ट के कालम है यह एलिमेंटर के कालम्स नहीं है कि पोस्ट आपने कितनी शो करनी है फर इसेंपल इदर आप तीम की जगावे चार कर दें तो एक ही लाइन में चार पोस्ट आएंगी अगर आप दो कर दें तो एक लाइन में दो दो आएंगी अगर आप एक कर दें तो एक एक आएगी पहले हमारी इस तरह चो होती हो कि बहुत बुरी लगती है आपको पता होगा हमारी पोस्ट इस तरह आ रही होती है ना तो फिलाल मैं इसको चार पर करता हूँ तो यह भी ठीक लग रहा है इसी तरह जब हमारी कुछ और पोस्ट होंगी वो इसके नीचे आ जाँगी इस तरह यह सारा चीज़ें काम कर रही होती है और यह लिखा रहरा है पोस्ट पर पेज एक पेज आप मैंडि आपने ज्यादा से ज्यादा कितनी पोस्ट शो नहीं होगे एक पेज पेज कैसी आपको इसका पता चलेगा इसके नीचे लिखा रहा हूँ है इमेज पोजीशन के इमेज आपने कहां पर रखनी है, अभी देखें, टॉप पे है, कि टॉप पे इमेज है, उसके बाद यह हमारी है, मतलब यह टाइटल है, उसके नीचे, यह कुछ हमारे meta description है, meta tags जिनको कहते हैं, मतलब कि हमारी date हो गई, comments हो गई, कुछ और चीज़ें हो गई, यह को हमारी category होगी, उसके नीचे हमारी, यह, जो हमारी description एड की थी, उसका first कुछ पार्ट आ रहा है, इस जो पार्ट है, इसको हम कहते है, excerpt, मुझे इसको अच्छे से pronounce नहीं करना आता शायद, लेकिन इसको कहते है, excerpt, तो बताने का मतलब है कि, यह इस तरह आ रही है, तो अगर हम इमेज की position चेंज करना चाहें, तो वह भी कर सकते हैं, जैसे आपको पताया था, कि Elementor, हमें हमारे design को customize करने का option देगा, तो यह देखें, left, तो यह जो हमारी images हैं, यह left side पर आजेंगी, और अगर मैं right करना है, तो right side पर आ गई है, left करना से पहले CCS योगर नहीं हुई थी, दुबारा करता हूँ, तो sorry, यह Elementor का कुछ problem है, लेकिन यह ऐसा होता नहीं है normally, लेकिन जैसे भी right side पर आई है, वैसे ही left करने से आपकी तरफ left side पर आनी चाहिए, यह मेरी side पर कुछ मसला आ रहा है, पतने क्यूं आ रहा है, वो नहीं बता, और none करने से picture गाइब हो जाएगी, जैसे आप नहीं वैब side पर picture आए, तो इस तरह गाइब हो जाएगी picture, तो मैं इसको फिलाल top पर ही रखता हूं, क्यों top पर ठीक लग रही है, और इसके नीचे यह जो option है, इसको फिलाल छोड़ी दें, क्योंकि यह इतने काम का है नहीं हमारे, यह निकार है image size, कि आपने image size कितना रखना है, देकिं, कोई इसमें मुश्किल चीज है यह इसमें, जितना size बढ़ाएंगे उतना, इसकी quality बढ़ जाएगी, इतना size कम करेंगे, qualities की कम हो जाएगी, देखिए अभी quality थोड़ी खराब है, जब इसका बढ़ाता हूं इसको, तो अभी देखिए, qualities की बढ़ गई है, इमेज इसकी quality बढ़ रही है, यह मैं size के बात नहीं कर रहा, quality बढ़ रही है, size दो हम style से जागे बढ़ाती है, बाकी यह लिखा रहा है, image ratio की कितनी ratio रख नहीं है, यहां से ही बढ़ जाएगी इसकी height, जैसे के, इदर लिखा रहा है 0.66, मतलब के 0.66, जो 60% भी बन रहा है, लगए 60% पर हमारी इमेज यह वो आएगी, 66 पर और बाकी पर, ऐसे यह देखें, जैसे हम करना चाहें, वैसे कर सकते हैं इसको, इसको मैं दुबारा से 0.66 पर रख लेता हूँ, और नीचे लेकरा image width, कि अपने width कितने रखनी है, देखें, लगे हर चीज़ की option आपके पास available है, कोई एक चीज़ भी ऐसी नहीं है, जो कि मुश्किल हो इदर, बात करने का मकसद किया है कि elementor का एक एक widget समझाया नहीं जा सकता, आपने खुद practice करनी है, तो लिए टाइटल की settings हैं, कि टाइटल आपने show करना है, यह जो टाइटल हमारा आ रहा है, इस जरसे hide हो जाएगा, टाइटल अगर आपने hide करना है तो hide हो गया है, जो से दुबारे show हो गया है, जो हमारे description का छोटा सा एक पार्ट, उसको हम कहते हैं excerpt, यह देखें, यहां से यह बंद हो जाएगी, यह भी show नहीं हो रही, on करेंगे, तो वो show होने लग जाएगी, अब यह पूछ रहा है, इसकी length आपने कितनी रखनी है, अभी हैं कि 25 पे हैं, मतलब कि 25 word, देखें 25 word आ रहे हैं सब में, अगर मैं इसको 25 के जगापे 10 कर दूँ, तो यह देखें, accept चोड़ी होगी, अभी देखें 10 word आ रहे हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, देखें 10 word आ रहे हैं, और इसको भी छोड़ दें, apply to custom accept, यह element की नहीं, wordpress में जो अपनी accept होती है, वो है, रीच आ रहे है, metadata, आपको बतायता है, metadata यह होता है, मतलब कि हमारी जो comments हैं, हमारी date है, हमारी कोई category है, तो वो, वो पूछ रहा है कि अपनी क्या cash हो करवान है, जैसके लिखा रहे है date, comments, कुछ और जी जहां बैठ करना चाहिए, वो कर सकते हैं, for example, एदर click करें, plus पे, तो यह देखें, लिखा रहा है author, कि जिसमें, जो इसका author होगा, उसकी information, देखें, author भी लिखा रहा है, मेरा नाम, वहीद, क्योंकि यह post मैंने बनाई है, यह देखें, यह author है, तो यह भी आने लग गया, तो आपने जिसको remove करना हो, उसको, यहाँ से, close करते हैं, तो वो remove हो जाएगा, वहाँ से, इस तरह हम आप यह जो भी चीज़ यहाँ पैट करना चाहिए, यह कर सकते हैं, इसके लिखा रहा है, separator between, कि यह जो इसके बीच में separator है, यह अपने यह line लगानी है, दोनों के बीच में, या कोई और चीज़, तो for example, मैं धर dashes लगाता हूँ, तो यह कोई इतनी बड़ी चीज़ है नहीं, नीचे लिखा रहा है, कि read more आपने show करवाना है, यह जो button है read more, यह नहीं show करवाना, बंद कर दें तो नहीं show होगा, और कर दें तो show होगा, पीचे लिखार है read more की जगा कुछ और आपने लिखना है, for example, read more की जगा मैं लिखना है, learn more, यह लिखाने लग गया है, कोई बड़ी चीज़ है, बख लीकर open है new window, जब इसको open करें तो new window में open हो, और लिखार है automatically align buttons, के buttons सारे जो automatically align हो जाएं, निच्चे लिखा रहा है query कि आपने इदर post show करवानी है, या कोई और चीज़, कोई और आपके पास available है, कोई चीज़ है, for example, आपने pages show करवानी है, यह दर pages show होगे, देखिए हमारे पास यह वाले pages है, अब दो new page, my account page, checkout page, card page, job page, aw page, तो यह सारे इदर show हो रहे हैं, लेकर हमने फिलाल इदर post ही show करवानी है, तो मैं post को दुबार select करता हूँ, तो post show होने लग गई है, इसी तरह अगर हमारे पास products है, तो आप दर से product select करें, तो हमारे पास सिर्फ एक प्रोड़क्ट है, तो वो इदर show होने लग गई है, बाकी यह नीची इंक्लूड और exclude, कि आपने कोई चीज़ इंक्लूड करनी है, इसमें कोई चीज़ एक्लूड करनी है अपनी मर्जी से, तो for example, मैं चाहता हूँ, कि यह जो post है, जिस पे उपर लिगा रहा है, कि why do we use it, और यह जो post है, इसको मैं show नहीं करना चाहता, तो मैं इसको exclude कर आए, जाता हूं, बाकि सारी post show हो, लेकिन यह वाले post show नहीं हो, ठीक है, समझ आ है यहie बात को, कि 21 जितनी है वी मेरे website पर, सारी show हो, लेकिन सिर्फ इह वाली post show नहीं है, तो मैं क्या करूँड मैं exclude में जाऊंगा, exclude कर रहा हूं, इसको निकाल रहा हूं वाहिर, तो मैं इ वो paste open हुई है, या कोई manual selection अपनी मरजि से कोई select करनी है, या कोई term है, आपके पास, लएकिरा llum says, मतलब का नियाक है, उपने किसी ही कोई आथर की post remove करनी है, तो वो, तो फिलाल मैने manual selection करना, कि मैंने खुद उपनी मरजि से select करूँ, तो यहां पे मैंने सेर्च करना है उसका नाम जिसको मैं एक्सक्लोड करना चाता हूँ तो इसका नाम यह है वाई डू वी यूज इट तो मैं लिखता हूँ यह देखें मैंने वाई लिखा लिखा गया वाई डू वी यूज इट इसको मैं स्लेट करूँ तो ये देखें वो गाइब हो गी है उसके लावा बागी इतनी पोस्ती ही वो शो हो रही है इसी तरह मैं इसके साथ कुछ और भी आड़ का सकता हूँ तो मैं ये भी शो ना हो वाट इदलाॉरम इपसम तो मैं ये पेदर लिखता हूँ कुछ सर्ज करता हूँ उसका नाम मैं सिर्फ वाट सर्ज किया नीचे आगया वाट इदलाॉरम इपसम स्लट किया और गाइब हो गया हो ठीक है तो ये इस तरहां काम करती है ये चीजें नीचे लिखा रहा है अब आवाइड डुप्लिकेट्स मतलब ओर कोई भी पॉजट डुप्लिकेट्ट्ट ना हो इसको एक और आवन करतेंगे तो कोई भी पॉजट डूप्लिकेट्ट्ट नहीं होगी इसके नीचे लिखा रहा है औपसेट इसको आप छोड़ दें और बाके की नीचे टीट की सेटिंग है order by order descending ascending ये सारी चीज़ें कोई इतनी बड़ी चीज़ है नहीं और क्यों री आड़ी ये एडवांस की चीज़ है आपको इसको काम नहीं पड़ेगा आपके साथ और रीज़ है pagination pagination क्या होती है मैं आपको दिखा देता हूँ एक website पे pagination क्या होती है यह मैं एक website open कर रहा हूँ यह एक blog website है software के लिए तो यह देखें जब हमारे किसी page पे post complete होती है तो जो new post होती है वो pagination बनाके बाकी pages पे move हो जाती है यह होती है pagination यह कि अगर हमने से आगे जाना हो for example यहाँ पे हमें अपरे काम की चीज़ नहीं मिली तो हमने इधर two पे क्लिक करेंगे तो हम अगले page पे आ गए है या फिर हम next पे क्लिक करेंगे फिर भी हम अगले page पे आ जाएंगे इसको कहते है pagination तो ही अगर आपको चाहिए उसको नान की जगा पे आप numbers कर दें तो नीचे numbers आने start हो जाएंगे फिला तो हमारे पास सिर्फ पोस्ट ही चाह रहें तो नीचे numbers आएंगे नहीं जब आपके जब हमारे पास जादा सारी चाहें यहां दोनों शोगरवाना जाएंगे previous next भी और numbers भी जैसे इसमें previous next भी यह previous बटन है next बटन है और साथ में numbers भी है तो यह चीज इस तरह क्या नीची आ गया page limit कि कितनी page limit टक नहीं है इसने में देखें पांच की limit टकी होगी है one two three four five मतलब ज्यादा ज्यादा पांच पिजश्यों होते हैं उसके बाद हमें खुद उससे आगी जाना पड़ता है इस तरह इदर भी पांच की limit है और बागी च्छोटी मोटस की settings है बागी style है style में भी इसकी setting कोई मुश्किल काम नहीं है कि आपने कितना इसके gap रखना है यह देखें इस तरह रोज का gap है एक से नीचे पर इसके नीचे कुछ और पोस्ट आएगी तो इसके नीचे का gap कितना रखना है तो alignment का भी आपको पता है कैसे align करते हैं center line हो भी आप center में आगी है सारी चीज़ें left line क मुश्किल चीज़ें पर आगी है तो बस कोई इतनी मुश्किल चीज़ नहीं है नीचे box है हर चीज़ें आपको पता है इदर style में जितनी भी चीज़ें हैं जितने features हैं सारे के सारे आपने देखे हुए हैं तो इदर हम आज क्लास finish करते हैं लेकिन इसके साथ यह जो हमारे वीडियोज में तब तक के लिए अलाहाफीज